हलो, मेरा नाम है प्रवीन और आप देख रहे हैं पाविकाफुरेट से इस चानल को आज हम सॉल करने वाले हैं नुमेरिकल वो भी numerical किस पर, this is the numerical on gauge pressure, the negative gauge pressure, positive gauge pressure, absolute pressure and atmospheric pressure मगर solve करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यह है आपसे request कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और like and share करना मत भूलेगा और bell icon का button दवाना मत भूलेगा ताकि मैं हैसे ही educational videos आपके लिए हमीसा लेकर आता रहूँ ओभी per day, okay, तो आइए स्टार्ट करते हैं कैसे numerical, आज का numerical क्या है, especially मेरे को बहुत सरे comment आया थे तो आज हम देखते हैं कैसे solve करेंगे, देखे, अब question क्या बोलता है, first of all we will write down a given data, given data, clear, तो कोई भी numerical solve करने से पहले given data लिखना बहुत जरुरी, it is very important, कैसे solve करेंगे, देखे, the atmospheric pressure at a place, कहने का मतलब है कि जो atmospheric pressure है, वो एक जगा पे, कितना है, is found to be equal to 76 cm of mercury, कि एक जगा है, जहाँ पर जो atmospheric pressure है, वो 76 cm है, आपको मालूब होंगा कि अगर हम जाते हैं, जादा समुंदर के पास, तो वहाँ पर जो pressure होता है, वो one bar का होता है, वाता बरण द्वारा जो pressure दिया गया है, that is one bar, कहने का मतलब है कि one bar का मतलब है, 760 mmHg, यानि कि जो mercury अगर कि जब 760 mmHg की height attain कर लेती है, प्रात कर लेती है, जब certain 760 mmHg height obtain कर लेती है, तो उस दोरान वो pressure कहलाता है, atmospheric pressure, और वही 760 mmHg को बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे, one bar का pressure, जिसको ये भी बोला जाता है, 101.325 किलो पासकल, दूसरे शब्दों में, 101.325 पासकल, तो मान लेतें क वो बॉंबे की बात कर रहे है, और जैसे जैसे हम पहाड पे, समुदर तल से उपर जाते जाते हैं, जैसे आपने दिखा होगा, station पे लिखा होता है, समुदर तल से उचाई, तो हम कहने का मतलब है कि हम उपर जा रहे हैं, तो जैसे जैसे हम उपर जाते हैं, पहाड पे, वहाँ भी लिखता है समुदर तल से उचाई, तो कहने का मतलब है कि वहाँ पर जो प्रेशर होगा definitely कम होगा, अगर Bombay Sea Level पर 760 mmHg है तो आप कहीं पहाड में रहते हैं, तो वहाँ पर जो प्रेशर एक्ट कर रहा होगा, अट्मोस्फरिक प्रेशर वो कम होते जाता है, कहने का मतलब है कहीं पर 740 होगा, कहीं पर 720 होगा, कहीं पर 700 होगा, फिलहाल मैं इक जगह नासिक में रहता था, जहाँ पर जो प्रेशर था, it was almost 720 mmHg, 720 mmHg, तो देखिए हम कैसे बात करते हैं, उन्होंने बुलाए कि mercury का एक मर्कुरी कितनी हाइट पर उठी है, बताने के लिए एक्मोस्फरिक प्रेशर किताब 76 cmHg, यहाँ पर I'll write it down as a Hg, बाद को मालूम है कि प्रेशर किसी भी टर्न्स में हो सकता है, आप एक चीज मैं जरूर क्लेर कर दूं कि जो मर्कुरी है, उसकी डेंसिटी सबसे हेवी होत इसलिए इससे यूज़ किया जाता है, पानी की टेंसिटी सबसे कम है, इसको वन बार का प्रेशर बताने के लिए लगबग 10.33 मीटर की हाइट लगती है, वही क्योंकि इसकी डेंसिटी ज्यादा है, तो वन बार का प्रेशर बताने के लिए और वन बार का प्रेशर किसका ह वातावरण का, atmospheric pressure का, हवा का है उसको बताने के लिए सिरफ ये कितनी height पर उड़ती है 76 cm उड़ती है तो फिलहाल सबसे better है कि कोई भी numerical करते हुद सारी unit को length है तो meter में convert कर लेजे pressure है तो newton per meter square में convert कीजे velocity है तो meter per second में convert कीजेगा clear हो गया है? so we'll convert into meter तो हम क्या करेंगे? divide by 100 करेंगे तो it will come 0.76 meter of hg मैंने क्या कहा था? pressure को आप किसी भी terms में बता सकते है फिलहाल ये height के तौर पे और ये जो height है मेरे काफी पिछले videos देखिए जिसमें मैंने height का जिकर किया and height क्या होदे एक type की head होती है clear हो गया? height is nothing but a head तो ये type का head है pressure बताने के लिए ये head use किया जाता है मगर आपको मालूम है clear हो गया? okay अब क्या पूछा है? find out the absolute pressure in newton per meter square question गया पूछा है absolute pressure क्या होगा? और वो भी किसमें पूछा है? question mark this will be newton per meter square clear हो गया? तो पहला है कि एक जगा पे कोई तो point होगा अब उसने बताया है कि हमें absolute pressure ढूणना है तो पहला question क्या है कि gorge pressure है 2.54 meter of water इसका मतलब क्या होता है? कोई भी pressure कोई भी pressure जो atmospheric pressure के ऊपर measure किया जाता है that is called positive gorge pressure और वो भी pressure किसमें? आपको मालूम है आपने तो आसने के ही सुना होगा कि pressure हम इसा measure किया जाता है newton per meter square पे newton per meter square या फिर pascal मगर मैंने क्या बोला pressure को convert किया जा सकता है head में head क्या होती? एक टाइक की height होती है तो कोई भी pressure जो atmospheric pressure के ऊपर measure किया जाता है और जब atmospheric pressure को zero माल लिया जाता है actually में atmospheric pressure zero नहीं है हमने माना है कि atmospheric pressure zero है और उसके ऊपर जब कोई pressure measure किया जाता है उसको बोलते atmospheric means that is we call it as a positive gauge pressure अभी positive नहीं लिखा हुआ है but हमें यहापे समझना पड़ता है और कोई भी pressure जो atmospheric pressure के नीचे measure किया जाता है that we will call it as a negative gauge pressure समझे तब हमारे reference line क्या है वही atmospheric pressure को आपने zero माल लिये तो फिलाहाल और एक दूसरा question है vacuum gauge pressure जिसको बोलते है vacuum को negative भी बोल सकते कोई भी pressure जो atmospheric pressure के नीचे होता है that we will call it as a vacuum gauge pressure तो वो किता लिया 24 kN per meter square तो हमें actually क्या पता करना है इसके इसाब से absolute pressure कितना है और इसके इसाब से absolute pressure कितना है तो we will find out एक question को मिटा देता हूँ I think आपको समझ गया होगा क्या है clear हो गया तो पहला question क्या था इसको मिटा देता हूँ कि हमारा gauge pressure क्या है gauge pressure है 2.54 meter of water clear हो या right now हमें एक जगा का pressure दिया हूँ है in terms of head तो मैंने क्या बोला है हमारे पर से एक जनरली formula होता है pressure equal to rho g h क्याने का मतलब है कि देखी इसका मतलब क्या होता एक tank है tank में पानी है और tank के bottom में हमें pressure p की वाली ढूननी है तो कैसे डूनेंगे rho g h h is nothing but your height और इसी height को बोलते है head अब clear हो रहा है head क्या है और ये जो है जो भी liquid इस container में लिया हुए that is the density and g is nothing but the 9.81 और ये आप scale से measure कर सकते अब समझ गया होगा कि head का मतलब क्या है तो इनोंने जो pressure measure किया है वो mercury के height के terms में measure के और ये एक type का head ही है समझ गया तो सबसे पहले में गया formula का use करके देख लेता हूँ कि newton per meter square में समझ रहे ये mercury किता pressure दिती ये तो head है pressure को head में convert किया जा सकता है head को pressure में convert किया जा सकता है I think आपको समझ रहा होगा तो therefore mercury की लगेगी therefore mercury की density होती है this is 13,600 kg per meter cube into g g is 9.81 meter per second square and h h ये mercury की height है this is 0.76 meter अब आप देखिए आपने एक चीज कहीं पे देखी होगी kg meter per second square को newton लेख सकते है kg meter per second square को newton लेख सकते है this is ये देखिए kg meter per second square तो आपने को newton मिल गया ये meter से 1 meter cube cancel हो गया है तो क्या रह जाएगा नीचे 1 meter square रह जाएगा therefore p की value मैंने already calculate की हुई है this is coming out to be 101396.16 मैंने क्या बोला kg meter per second square को newton लिखा जा सकता है ये meter से meter cube cancel हो गया तो this is newton per meter square तो मैंने क्या बोला था उन्होंने जो एक measure किया था एक instrument का use करके atmospheric pressure एक जगा का वो था head और head को convert कर लिया हमने finally pressure थे समझ रहें तो अगर मैं इसका graph बनाता हूँ यहाँ पर देखी यह हमारा graph है यह absolute zero की line होती है यहाँ पर absolute zero की line होती है zero absolute line और यह जो है this is x-axis this is pressure clear हो गया अब यह जो है यह हवा का दबाब है clear हो गया अब काफी लोग इसको one bar भी बोलते है और इसी को head के terms में height के इसाफ से बताना है mercury के तो कोई लोग इसको 0.76 meter भी बोलते है समझ रहें यहाँ पर meter ही आ रहा और कई लोग इसको 760 mm hgb बोलते है clear हो गया तो यह जो pressure है यह atmosphere pressure की line इधन आती है यह atmospheric pressure this is your atmospheric pressure अब मैंने क्या बोला इसी को one atmosphere भी बोलते है clear हो गया कहने का मदलब है कि यह one atmosphere की line है और मैं यह भी लिख देता हूँ यही one atmosphere one bar भी है और यह जो value आई है इसी की value है यह 0.76 meter भी है क्या है कौन है यह mercury है क्योंकि हम mercury को जो pressure है हम head के तोर पे बता सकते है pressure को मगर क्या use करें वो ज़रूर लिखना पड़ेगा अगर मैं पानी की terms में head निकाल रहा हूँ तो मैं लिखूँगा कोई भी value के साथ meter of water तो अभी फिलाल मैं यह लिखता तो कि यह जो pressure है इसका मतलब यह यह नहीं 101.396.16 Newton per meter square तो इसी line को बोलते हैं और इसी line पर हम खड़े हैं clear हो गया यही एक mospher हमारे उपर act कर रहा है समझें अब आते हैं हमारे A question पर clear हो गया वो एक question क्या बोलता है कि अगर gauge pressure कितना है 2.5 meter of water अब मैंने बोला था ना आपको कि जो यह जो बात कर रहे है अगर gauge pressure है वो meter of water की बात कर रहे है actually में pressure को head में convert किया जा सकता और head को meter में convert किया जा सकता है अब जो question है उसने क्या बोला है कि हमें absolute pressure ढूंडना है clear हो गया और absolute pressure हम कैसे ढूंडेंगे जब हम इसको reference line ले जाते है जब इसके respect में measure करते हैं तो कोई भी pressure suppose वो यहाँ पर होगा वो absolute pressure होगा वो point यह atmospheric pressure है atmospheric pressure की कोई नीचे होगा suppose कोई point तो इसके respect में measure करेंगे यानि कि जब इसको zero मान लेते हैं तो वो हो जाता है absolute pressure तो यह अब देखते हैं question क्या बोल रहा था वो कि gauge pressure is 2.54 meter अब मैंने बोला था है कि gauge pressure क्या है अब इसके साथ positive तो लगा नहीं है अभी gauge pressure either negative हो सकता है या positive हो सकता है तो कहने का मतलब है positive भी बात करना था तो gauge pressure है 2.54 meter of water कहने का मतलब है कि atmospheric pressure को उसने zero मान लिया मैं वापिस repeat करूँगा कि जो positive gauge pressure होता है यानि कि gauge pressure होता है इस question में positive नहीं लगा हुआ है मैं खुद से लगा देता हूँ positive gauge pressure वो हमेशा atmospheric pressure के ऊपर measure किया जाता है मगर उसके लिए जो condition चाहिए atmospheric pressure को zero मान लिया जाता है क्या बोलते हैं zero मान लिया जाता है यह जो line है अब आप बोलते हो मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि atmospheric pressure zero होता है मगर कोई भी pressure जब atmospheric pressure के उपर मिजर किया जाता है, that तो Bill call it as a positive gauge pressure इसके उपर मिजर कर रहा हूँ, तो इसको फिलाहाल मैं थोड़ी तरीक लिए 0 वाल लेता है, क्योंकि यह हमारी reference line बन जाती है, और दूसरी चीज, वो pressure भी head के terms में दिया हुआ है और पाली का जो head है, इस बार कितना है, 2.54 meter of water, तो फिलाहाल मैं यही equation use करके, rho g h use करके pressure कितना होगा, वो कोई भी pressure होगा, वो definitely gauge pressure के उपर है, इसलिए तो वो positive gauge pressure इसके इसके बार कर रहा है, सब उस वो point है a, अब a point पे क्या बोल रहा है हो, कि यहाँ पर जो pressure है, वो कितना है, 2.54 meter of water, तो मैंने बोला था, कि आप head का use कर रहे हैं, तो पानी के terms में भी measure कर सकते हैं, अगर मैं petrol का use कर रहा हूँ, तो petrol के terms में भी height दिखा सकता हूँ pressure की, pressure की नहीं means head की, और head को convert किया जा सकते हैं आपके pressure पे, फिलहाल ये जो head है, इन्होंने क्या बोला है, कि जो देखो, पहले तो positive watch pressure है, कहने का मतलब है, reference line जो है हमारी atmospheric pressure है, और कोई भी pressure जब हम atmospheric pressure के उपर measure करते हैं, तो ये बन जाती है 0, तो ये 0 होगी, तो 0.1, 0.2, 0.3, फिर 1 तक आएगी reading, फिर 2 तक आएगी, फिर Newton per meter square के सबसे pressure कितना वो निखाल लेखें, तो row, row, क्योंकि ये पानी के सबसे बात कर रहा है, तो this will be 1000 kg per meter cube, multiply by 9.81, this is meter per second square, और H जो है, पानी के तापस में height कितनी है, 2.54 meter, अब मैंने वह चीज़ बो ले थे, kg meter per second square is your Newton, 1 meter से 1 meter cube कड़ जाता है, तो therefore, pressure equal to this is your 249 17.4 this is Newton per meter square, तो ये जो पानी के साबसे जो head था, वो हमने actual pressure में convert कर लिए, तो इसको मैं यह point A को लिख सकता हूँ, equal to 249 17.4 Newton per meter square, अब बारी आती है है, हमारी question क्या था, actually में कि absolute pressure के एसाब से, ये point क्या खहलाता है, समझत रहे हैं अब मैंने क्या बहुँगा, देखे, अगर इसको zero माल लेते हैं, तो कोई भी pressure जो atmospheric pressure के ऊपर होता है, that is called positive gauge pressure, मगर फिलहाल, ये जो इन्होंने दिया था, ये head के ये साब से, head क्या होती है, एक height होती है, तो पहले समझ ये zero है, तो 0.2, 0.5, 1, 1 से लेके 2, 2, 2.5, मगर हमने क्या किया, ये head को हमने pressure में convert कर दिया, और उसकी unit क्या है, formula ये use कर सकते हैं, तब density भी वो ये use करनी है, तो newton per meter square को Pascal भी वोलते हैं, तो ये हम Pascal भी लिख सकते हैं, यानि कि 24917.4 newton per meter square या फिर Pascal, तो कहने का मतलब अगर ये zero है, तो दीरे-दीरे reading thousand होगी, 2000 होगी है, finally 24917.4 newton per meter square होगी, clear हो गया, कोई confusion है इसमें? मगर question था, कि absolute pressure क्या होगा, clear हो गया, अभी ये जो pressure आ रहा था, ये हम measure करे थे with respect to atmospheric pressure और atmospheric pressure को zero बना दिया था, मगर उसमें question बूचा था, absolute pressure क्या हो, absolute pressure तो, आपको मालू में, absolute pressure के बारे में अगर बताना है, तो इस line को reference line लेना पड़ेगा, और ये बन जाएगा, हमारा zero, clear हो गया, अगर इस respect में, हम इस a point को measure करते हैं, तो ये हो जाएगा, absolute pressure at a, ये पर क्या होगा, finally, ये मैं फिल्लाज मिठा देता हूँ, I think आपको समझ गया होगा, देखिए ध्याम से, absolute ये ही a point, meter के इसाफ से, जब इसको reference line लिया है, यानिके, head के इसाफ से 2.54 meter कहलाता है, clear हो गया, then, क्या बोलते हैंगे, newton power meter square के इसाफ से, यानिके, pressure के इसाफ से, जब इसको reference line लिया है, तो ये तो कहला हैगा, 24917.4 newton power meter square, और अगर हम, ये चीज़ अलग होगी, इसी a point को, अगर absolute pressure के इसाफ से miser करेंगे, absolute pressure के इसाफ से miser करेंगे, तो ये reference line 0 बन जाएगी, तो this will be this, यहाँ, this plus this, समझ रेख, तो मैं क्या लिखूंगा इसको, 101396.16, plus 24917.14, समझ रेख, तो this value that this will come is your 126313.56 newton per meter square, समझ रेख, यही a point क्या कहला हैगा, this is 126313.56 newton per meter square, यही a point, जब यह 0 line थी, मतलब यह reference line लीते, तो head के साब से 2.5 meter of water है, जब यही reference line यह atmospheric pressure को हम reference line लेंगे, तो यही pressure, a point का pressure इतना कहलाता है, clear हो गया, मगर जब हमने reference line यह ली, तो यही point यह कहला हैगा, दोरों का मतलब यही, किसी ने बोला, सबोज एक person ने बोला, कि a point पे pressure है, 2.54 meter of water, मगर साथ में लगाएगा, positive gorge pressure, दूसरा percent बोल सकता है, हाँ, आपका कहना सही है, तो b percent ने वो क्या बोलता है, कि वही a point को, मतलब एक और percent है, वो ही कहेगा, कि आपका कहना बिलकुल सही है, clear होगे, मगर मैं कहता हूँ, कि इसी a point को, अगर atmospheric pressure मैं 0 माल लेता हूँ, तो newton per meter square के साब से, means, जो pressure होगा, वो होगा, 24917.4 newton per meter square, एक और person बोलता है, जी, आपका कहना तो बिलकुल सही है, मगर मैं यह कहना चाहूँगा, कि अगर मैं इसी a point को, absolute reference, means, absolute zero line को, अगर reference माल लेता हूँ, तो यही pressure कहा जा सकता है, 126, 313.5 newton per meter square, मगर साथ हमें absolute pressure भी लगाना बहुत ज़रूरी है, तो आपसे last की heading से आप पता लगा लेते हैं, clear हो गया, अब जो दूसरा point था, एक, I think यह clear हो गया वाज़ आपको, एक B question था, that vacuum gauge pressure is 24 kilonewton per meter square, अब आपको मालूम है, vacuum gauge pressure, vacuum means negative gauge pressure, कोई भी pressure जो हम, atmospheric pressure के नीचे measure करते हैं, मतलब सबोज यह यहाँ पर B point है, कोई भी pressure, जब हम, क्या बोलेंगे, atmospheric pressure के नीचे measure करते हैं, मतलब यहाँ की बात कर रहा हूँ, सबोज यह भी point है, तो यहाँ पर कोई pressure होगा, तो यहाँ पर जो pressure होगा, we'll call it as a negative gauge pressure, clear होगे, negative gauge pressure, तो वहाँ पर कितनी value दी है, यहाँ की value कितनी है, 24 kilonewton per meter square, सबसे पहले तो हमें काम करेंगे, kilo को absorb कर लेंगे, 24 multiplied by 1000, this will be 24, this one, newton, 1000 newton per meter square, मतलब कहने का मतलब है, यह negative gauge pressure है, तो अब जब हमने reference line, इस atmospheric pressure को लिए, clear होगे, तो यह point कैसे कहला आता है, 24000 newton per meter square, clear होगे, अब कैसे, देखे, यहाँ पर 0 है, अब reference line यह है, तो हम यही से चलेंगे, clear होगे, तो this is 0, then आपका हो जाएगा 10,000, then 2000, then एक value आगई, समझने में क्या को जाओ, यहाँ पर मैं value ले ले लता हो 10,000 की, 10,000, फिर आई थोड़ी से value 20,000, और finally आगया 24,000, समझने में क्या को जाओ, 24,000, तो जब हमारी reference line यह है, 0 है, तो हम इसके respect में धीरे धीरे नीचे आएगे, तो this, यह जो point है, यह कहलाएगा 24,000, negative gauge pressure, clear होगे है, मगर उसने क्या बोला है, हमें absolute pressure के इसाब से, यह B point क्या कहला है, absolute pressure, मगर आपको मालूँ है, absolute pressure के time में, reference line हमारी यह हो जाती है, तो हम क्या करेंगे, आपको मालूँ है, यह पूरा है, 101, 101, 396.16, तो इसमें से हम, यह minus कर देंगे, तो यही बचेगा, समझें, यह पूरा line, आपको मालूँ है, यह कितना pressure है, 101, 396.16, newton per meter square, उसमें से, आपको मालूँ है, जिसकी हम बात कर रहा है, absolute pressure की, यही B point, absolute pressure के सब से कितना के लाएगा, तो वो यह होगा, यह वाला, यह जो मैंने, यह line अभी बनेगे, तो यह कैसे find out होगी, यहां से, आप इतना minus कर दीजे, तो आपको यह मिलेगा, तो therefore, we'll write down, absolute pressure, B के case में, जो B question था, कहां पर, at point B, equal to, 101396.16, minus, your 24,000, clear हो गया, तो this value will come finally, इसको मिटा देता हूं, यह जो value आ रही है, this is, 7739, 7739, 6.16 newton per meter square, तो आज के लिए इतना ही, this is, तो यही value, कहने का मतलब है, कि B point को बोल सकते हैं, एक person बोलता है, कि भई, हाँ, B point को बोलूँगा, मैं, 24,000 newton per meter square, negative gauge pressure, कब, जब reference line, आपके atmospheric pressure होती, तो वो zero होती, मगर दूसरा person को बोलेगा, आपका कहना बिलकुल सही है, you are absolutely correct, you are absolutely correct, मगर यह भी, B point को ऐसे भी कहा जा सकता है, कि B point पे 77396.16 newton per meter square pressure है, और वो भी साथ में लगाना पड़ेगा, absolute pressure है, clear होगे, I hope आपको समझ में आगया होगा, what does it mean by using graph even, तो ऐसे ही मैं educational videos, आपके लिए हमेश्चा से लेते आता रहूंगा, तो please इसके लिए, मुझे थोड़ी motivation की ज़रूर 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 ज़रूर, तो please like and subscribe, ज़रूर कीजेगा मुझे, ताकि मैं ऐसे ही heat transfer पे strength of material और fluid mechanics और बाकी दूसरे subjects भी videos आपके लिए अच्छे चे वीडियो लिए लिके आता रहूंगा, तो please thank you, जय हैंद जय भराद,